नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार में लोकसभा चुनाव से पहले जो मुकाबला है वो पूरी तरह से रोमांचक हो गया है। एक के बाद एक दिन प्रतिदिन जो राजनीतिक घटनाक्रम है वो बदलते जा रहे हैं। इस बीच बड़ी खबर सामने आ गई है आरजेडी से जुड़ी हुई। जी हां दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि आरजेडी की ओर से पिछले दिनों ही पूरे 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई थी। आपको बता दें कि आरजेडी के खाते में कुल 23 सीटें गई है, जिसमें से केवल सिवान को छोड़ करके बाकी के 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई थी। तो वहीं अब जो siwan सीट को लेकर के सस्पेंस बरकरार था वो पूरी तरह से खत्म हो गया है। जी हां दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि lalu prasad yadav और tejashwi yadav ने siwan सीट के लिए उम्मीदवार ढूंढ लिया है। आपको बता दें कि पूर्व विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी को Lalu Yadav ने सिवान से टिकट दिया है। आपको बता दें कि Lalu Yadav ने अवध बिहारी चौधरी पर भरोसा जताया और उन्हें सिवान से सिंबल दे दिया है, जिसके बाद ये खबर चर्चे में बना हुआ है। इसके साथ ही बात करें पिछले दिनों की गतिविधियों को, तो सिवान पर लगातार सस्पेंस बरकरार था। ऐसा कहा जा रहा था कि कहीं ना कहीं जो आरजेडी है वो hina shahab को मनाने में जुटी हुई है। साफ तौर पे जिस तरह से 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई थी और सिर्फ siwan सीट को छोड़ दिया गया था, उसे होल्ड पे छोड़ दिया गया था, जिसके बाद ऐसी खबरें सामने आई थी, ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि आरजेडी की ओर से कहीं ना कहीं hina shahab को मनाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि hina shahab ने पहले ही सिवान से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया था। साफ तौर पे उन्होंने कहा था कि या तो वे खुद सिवान से चुनाव लड़ेंगे या फिर उनके बेटे osama shahab siwan से चुनाव लड़ेंगे। लगातार जो कयासों का बाजार था वो पूरी तरह से गर्म था, कई तरह के सस्पेंस बरकरार थे, लेकिन अब ये पूरी तरह से खत्म हो गए हैं। आरजेडी ने अब अवध बिहारी चौधरी को जो टिकट है वो दे दिया है। आपको बता दें कि अवध बिहारी चौधरी लगातार सिवान जिले में देखे जा रहे हैं, वे लोगों से जनसंपर्क कर रहे हैं, इसके साथ ही वोट की अपील भी करते हुए देखे गए हैं। तो इस बीच अब सस्पेंस को खत्म कर दिया गया है और Lalu Yadav और tejashwi yadav ने जो टिकट है वो अवध बिहारी चौधरी को सौंप दिया है। इस बीच आपको बता दें कि सिवान में अब त्रिकोणीय मुकाबला देखने के लिए मिलने वाला है। जी हां दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि एक तरफ जहां आरजेडी से अवध बिहारी चौधरी चुनावी मैदान में है, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए से रमेश कुशवाहा की पत्नी विजय लक्ष्मी चुनावी मैदान में उतर चुकी हैं। आपको बता दें कि इन दोनों के अलावे अब तो hina shahab भी निर्दलीय चुनाव लड़ने वाली है।
तो ऐसा कहा जा रहा है कि सिवान में कहीं ना कहीं मुकाबला त्रिकोणीय हो गया है और ये बेहद ही रोमांचक भी हो गया है। हालांकि जनता किसे समर्थन देगी, तीनों उम्मीदवारों की ओर से कई तरह के दावे किए जा रहे हैं जीत को लेकर के, लेकिन जनता का सपोर्ट किसे मिलेगा यह तो देखने ही वाली बात होगी। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।